Hello everyone, this is Purnima from Subharti computer classes. आज की वीडियो में हम सीखेंगे Journal entry. लास्ट वीडियो में हमने अकाउंटिंग के गोल्डन रूल्स सीखे थे और आज हम देखेंगे कि Journal entry कैसे पास करते हैं, क्योंकि अगर आपको Journal entry बहुत अच्छे से आ गई तो आपको टैली में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देखिए हम Journal entry के कुछ एग्जाम्पल कर लेते हैं। देखिए सबसे फर्स्ट एंट्री हमारी है Ram started a business with cash seventy thousand, कि राम ने सत्तर हज़ार से एक बिजनेस स्टार्ट किया। तो देखिए हम टैली में या अकाउंटिंग में कोई भी एंट्री करते हैं, कोई भी Journal entry जब हम पास करते हैं तो हम एज अ बिजनेसमैन देखते हैं कि कुछ भी हमारे बिजनेस में आ रहा है या जा रहा है। तो देखिए जब बिजनेस स्टार्ट किया गया तो बिजनेस में सत्तर हज़ार का कैश आया। तो कैश जब आ रहा है तो कैश हमारा क्या है, रियल अकाउंट है। रियल अकाउंट का रूल्स है debit what comes in, credit what goes out. तो कैश हमारा आ रहा है, इसलिए कैश को हम क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। कैश अकाउंट डेबिट करेंगे सत्तर हज़ार से। और क्रेडिट में क्या करेंगे हम, क्रेडिट में करेंगे कैपिटल को, क्योंकि हमारी पूंजी बढ़ रही है यहाँ पे। तो cash account debit to capital account. अब इसके नरेशन की बात कह रहे हैं कि अगर नरेशन हमें देना है, स्टेटमेंट देना है, तो एक स्टेटमेंट देते हैं जिससे हमारी एंट्री बिल्कुल क्लियर रहती है। तो यहाँ पे हम नरेशन दे देंगे being started a business with cash. Next example देखते हैं, मशीनरी परचेज्ड फोर्टी थाउजेंड। देखिए चालीस हज़ार की मशीनरी खरीदी गई। मशीनरी हमारी कोई गुड्स नहीं है, माल नहीं है जिसको हम खरीदे बेचे। ये हमारे लिए क्या है, एसेट्स है, संपत्ति है कि मशीनरी हम लगाएंगे तो हम अपना प्रोडक्शन बढ़ाएंगे। मशीनरी हम लगाएंगे अपने फैक्ट्री में, तो मशीनरी हमारे लिए क्या है, एसेट्स है, संपत्ति है। तो जब भी कोई मशीन एसेट्स हम खरीदते हैं, जब भी हमारी एसेट्स बढ़ती है तो हमेशा हमारी एसेट्स डेबिट होती है, क्योंकि बिजनेस में आ रही है। तो हम मशीनरी अकाउंट डेबिट करेंगे और क्रेडिट में क्या करेंगे, क्योंकि हमने चालीस हज़ार रुपये दे के ख़रीदा है तो कैश हमारे पास से गया है, बिजनेस से गया है, तो कैश क्या जा रहा है, कैश हमारा रियल है, तो कैश को क्या करेंगे, क्रेडिट साइड करेंगे, machinery account debit to cash. ये इस तरीके से देखिए एंट्री हो गई। इसके नरेशन की अगर बात करेंगे तो being machinery purchased. Next example देखते हैं। देखिए गुड्स सोल्ड ट्वेंटी थाउजेंड, बीस हज़ार का माल बेचा गया। अगर बीस हज़ार का माल बेचा जा रहा है मतलब कि कैश आ रहा है, कैश लेके ही तो हम बेचेंगे। तो जब कैश आ रहा है तो कैश हमारा रियल अकाउंट है, रियल अकाउंट का रूल्स है debit what comes in, credit what goes out. तो देखिए कैश आ रहा है, इसलिए कैश को क्या करेंगे हम, डेबिट साइड लिखेंगे। और क्रेडिट साइड क्या आ जाएगा, क्रेडिट साइड हमारी आ जाएगी टू सेल ट्वेंटी थाउजेंड। देखिए परचेज ऑलवेज डेबिट होती है, सेल ऑलवेज क्रेडिट होती है। कुछ एक्सेप्शन केसेस हैं जहाँ पे परचेज हमारी क्रेडिट साइड आती है, जो कि मैं आगे एक्सप्लेन करूंगी। अभी फ़िलहाल आप इतना देखिए, परचेज डेबिट होती है, सेल ऑलवेज क्रेडिट होती है। तो थर्ड नंबर का जो क्वेश्चन है इसकी एंट्री क्या बनेगी, cash account debit twenty thousand to sale account.
इसका नरेशन दे दीजिए being goods sold twenty thousand. Next example हमारा purchase goods from Ram for cash five thousand. Ram से पाँच हज़ार का नगद माल खरीदा, मतलब कि हमने कैश पेमेंट कर दी है। जब कैश पेमेंट होती है तो एंट्री चेंज हो जाती है, जब उधार खरीदी जाती है तो एंट्री चेंज होती है। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल क्लियर बता रहे हैं कि purchase goods from Ram, Ram से माल खरीदा गया कैश, नगद पेमेंट करके खरीदा गया है। तो देखिए यहाँ पे goods वर्ड है, goods हमारा क्या है, माल है, मतलब कि goods हम जो खरीद के लाते हैं उसे सेल करने के पर्पज़ से खरीदते हैं। तो जब हम goods खरीदने की एंट्री करेंगे तो हमेशा परचेज अकाउंट डेबिट होगा, ना कि goods वर्ड आएगा। तो यहाँ पे हम परचेज अकाउंट डेबिट करेंगे, परचेज अकाउंट डेबिट करेंगे फाइव थाउजेंड से और क्रेडिट में लेके जाएंगे टू कैश फाइव थाउजेंड, क्योंकि जब कैश यहाँ पे हमने दिया है तो कैश हमारा रियल अकाउंट है, कैश जब जा रहा है तो अकॉर्डिंग टू रूल्स क्रेडिट में हमारा कैश आएगा, purchase account debit to cash account. और इसका नरेशन हम दे देंगे being goods purchased. Next entry देखते हैं। नेक्स्ट एंट्री हमारी है goods sold to Ravi on credit forty five hundred, four thousand five hundred का माल रवि को बेचा गया है। ऑन क्रेडिट है मतलब कि उधार बेचा गया है, इन्होंने रवि ने सामान ले लिया लेकिन अभी कैश नहीं दिया है। तो अगर हमारे पास कैश आता तो कैश को हम डेबिट करते, लेकिन हमारे पास कैश तो अभी आया नहीं है। तो आपने देखा होगा जब भी आप कहीं से उधार माल खरीदते हैं तो जो शॉपकीपर होता है, दुकानदार होता है, वो आपका नाम जो है अपने पास एक रजिस्टर में नोट करता है। या किसी को आप ही कुछ सेल करते हो, अगर वो पेमेंट नहीं देता है तो उसका नाम आप लिख के रख लेते हो। तो जब भी उधार की एंट्री होगी तो जिसने उधार खरीदा है आप उसका नाम एक जगह नोट करोगे। तो उसके लिए अगर हम अकाउंटिंग की बात करें तो यहाँ पे देखिए रवि को उधार माल बेचा गया है। अगर कैश आता है तो कैश को डेबिट करेंगे, लेकिन कैश तो हमारे पास आ नहीं रहा है तो हम रवि को डेबिट करेंगे, Ravi's account debit to sale. इस तरीके से देखिए हमारी एंट्री बनेगी उधार की। नरेशन में दे देंगे being good sold on credit. Next example देखते हैं। Goods sold to Ravi five thousand. देखिए इसमें दिया है रवि को पाँच हज़ार का माल बेचा गया। इसमें नहीं क्लियर हो रहा है कि कैश पेमेंट करी गई है या उधार खरीदा गया है, इसमें कुछ भी नहीं, बस इतना बताया जा रहा है पाँच हज़ार का माल रवि को बेचा गया। तो जब इस तरीके से कोई भी एंट्री दी जाएगी कि कैश और क्रेडिट वर्ड ना यूज़ हो तो वो एंट्री हमारी उधार की मानी जाती है। तो जब उधार की एंट्री मानी जा रही है तो कैश फिर मेरे पास नहीं आ रहा, तो जब कैश नहीं आ रहा तो रवि को हम डेबिट करेंगे और क्रेडिट में हम करेंगे टू सेल अकाउंट।
तो इस तरीके से देखिए हमारी ये एंट्री बन जाएगी। और इसके नरेशन की बात करें, नरेशन ऑप्शनल है, आप चाहो तो नरेशन दो, अदरवाइज़ आप इसको स्किप भी कर सकते हो। तो इसका नरेशन अगर हमें देना है तो हम दे देंगे, being goods sold on credit. Next entry देखते हैं। नेक्स्ट एंट्री हमारी है goods return by Rahim one thousand. Rahim के द्वारा एक हज़ार का माल वापस किया गया, मतलब कि रहीम ने एक हज़ार का माल हमें वापस किया है। तो वापस तब करेंगे जब हमने कभी पहले इनको सेल किया होगा। हमने इनको एक बार सेल किया है, इनको नहीं समझ आया, देन ये वापस लेकर के आए हैं। तो सेल आपको पता है कि हमेशा हमारे लिए क्रेडिट होती है, अभी जैसा मैंने बताया। तो ये सेल रिटर्न है, सेल हमेशा क्रेडिट होती है और जब सेल रिटर्न की बात आती है तो वो डेबिट हो जाएगी। तो यहाँ पे एंट्री हमारी हो जाएगी sale return account debit, to में लेके जाएंगे रहीम को, तो सेल रिटर्न अकाउंट डेबिट हो जाएगा वन थाउजेंड से, और क्रेडिट में क्या करेंगे, to Rahim's account one thousand. इसका नरेशन आपको देना है तो नरेशन दे दीजिए being goods return by Rahim. I hope आपको ये सारे डाउट्स क्लियर हो रहे होंगे कि कैसे एंट्री पास हो रही है, कब कौन सा रूल्स लग रहा है। अगर आपको फिर भी किसी भी तरीके का डाउट है तो आप अपने कमेंट्स कीजिए, मैं उन्हें सॉल्व करूंगी। एंड नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, goods रिटर्न टू राम। इस बार क्या है, हम राम को वापस कर रहे हैं, मतलब कि हम कभी खरीद के लाए हैं, हमने परचेज़ किया है राम से, तभी तो हम राम को वापस करेंगे। तो परचेज़ मैंने बताया ऑलवेज डेबिट होती है, परचेज डेबिट होगी। लेकिन यहाँ पे क्या है, हम राम को वापस कर रहे हैं, मतलब कि मेरे लिए ये क्या है, मेरे लिए परचेज रिटर्न है। तो परचेज जब डेबिट होती है तो परचेज रिटर्न हमेशा क्या होगी, क्रेडिट होगी। तो यहाँ पे हम राम को डेबिट करेंगे, Ram's account debit to purchase return. तो देखिए इस तरीके से एंट्री हमारी बनेगी। इसका नरेशन आप दे दिए being goods return to Ram. तो ये देखिए कितने अच्छे एग्जाम्पल हैं कि हर एंट्री जो है वो चेंज हो रही है। इस तरीके से आपको एक तरीके से सारे डाउट्स जो भी होंगे वो क्लियर हो रहे होंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। यहाँ पे हम टैली की पूरी सीरीज़ चला रहे हैं और उसके जितने भी पॉइंट्स हैं वो सारे क्लियर करते हुए चल रहे हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, रेंट पेड। रेंट देखिए यहाँ पे आया है, ये हमारा किससे बिलोंग करता है, ये हमारा नॉमिनल अकाउंट है कि जितने भी खर्चे होंगे, जितनी भी प्रॉफिट होंगे, जितनी भी एक्सपेंसेस होंगे, जितने लॉसेस होंगे, किससे सब हैं वो सारे नॉमिनल अकाउंट के अंतर्गत आएंगे। तो यहाँ पे हम रेंट दे रहे हैं, रेंट देंगे तो हमारे लिए तो ये खर्चा ही है।
तो हमारे लिए क्या है, एक्सपेंसेस है। एक्सपेंसेस है तो यहाँ पे करेंगे रेंट अकाउंट डेबिट। जितने भी नॉमिनल अकाउंट का रूल्स है, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, नॉमिनल अकाउंट जो है उसका रूल्स क्या है, debit all the expenses and losses. तो हमारा रेंट क्या है, एक्सपेंसेस है, खर्चा है, तो रेंट अकाउंट यहाँ पे क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। अब क्रेडिट में क्या जाएगा, टू की साइड क्या जाएगा, टू की साइड जाएगा कैश, क्योंकि जो रेंट हम देंगे वो कैश के फॉर्म में देंगे, नगद के रूप में देंगे। तो कैश हम हमारे पास से क्या, बिजनेस से क्या जाएगा, तो कैश हमारा क्या है, रियल अकाउंट है। तो रियल अकाउंट का रूल्स क्या होता है, debit what comes in, credit what goes out. तो यहाँ पे सिंपल सी एंट्री बन जाएगी rent account debit to cash account. इसका नरेशन हमें देना है तो हम दे देंगे being rent paid fifteen hundred. Next example देखते हैं। नेक्स्ट है वेजेस पेड। वेजेस भी देखिए हमारा नॉमिनल अकाउंट है, मेरा एक्सपेंसेस है, वेजेस हम दे रहे हैं, मजदूरी होता है वेजेस, जब हम मजदूरी देंगे तो ये भी हमारा खर्चा है, तो यहाँ पे वेजेस अकाउंट बन जाएगा, वेजेस अकाउंट डेबिट हो जाएगा। किस फॉर्म में देंगे, कैश के रूप में देते हैं, तो क्रेडिट में क्या चला जाएगा, कैश अकाउंट हो जाएगा। तो wages account debit to cash account being wages paid. Next example देखते हैं। नेक्स्ट है withdraw cash for personal use five thousand. देखिए पाँच हज़ार रुपये पर्सनल यूज़ के लिए निकाले गए हैं, तो पर्सनल यूज़ के लिए जब भी पैसा निकाला जाएगा तो ड्राइंग्स अकाउंट बनेगा, ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट होगा, क्योंकि ये पर्सनल यूज़ के लिए है, बिजनेस से इसका कोई लेना देना नहीं है, लेकिन हम बिजनेस से पैसा निकाल रहे हैं तो ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट हो जाएगा, और कैश ले रहे हैं तो टू कैश अकाउंट फाइव थाउजेंड से हो जाएगा। नरेशन दे देंगे being withdraw cash for personal use. Next example देखते हैं। नेक्स्ट है कमीशन रिसीव्ड सेवनटीन हंड्रेड। अब देखिए कमीशन जो है हमें मिल रहा है, तो कमीशन जब मिल रहा है तो मेरे लिए क्या है, ये इनकम है, प्रॉफिट है। तो जितनी भी हमने बोला था प्रॉफिट है वो सारी क्या क्रेडिट साइड जाएंगी, और डेबिट के साइड क्या जाएगा, कमीशन किस रूप में हमें मिल रहा है, कैश के फॉर्म में मिलेगा। तो कैश हमारा रियल अकाउंट है, रियल अकाउंट का रूल्स है डेबिट what comes in, तो यहाँ पे कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा, और जितने भी इनकम है प्रॉफिट है वो सारे क्रेडिट साइड जाएंगे, तो टू कमीशन अकाउंट बन जाएगा, cash account debit to commission account. इसका नरेशन है being commission received. Next example देखते हैं। Deposit cash in the bank ten thousand. अब देखिए बैंक में दस हज़ार रुपये जमा किए गए, ठीक। बैंक हमारा क्या है, पर्सनल अकाउंट है, और पर्सनल अकाउंट का रूल्स क्या होता है? Debit the receiver, credit the giver. तो बैंक में पैसा जमा किए गए, ठीक। तो बैंक अकाउंट क्या होगा? रिसीवर है, रिसीव कर रहा है, बैंक बढ़ रहा है, तो बैंक को क्या करेंगे? डेबिट करेंगे दस हज़ार से, बैंक अकाउंट डेबिट। और क्रेडिट में क्या होगा? कैश, क्योंकि कैश क्या है? जा रहा है बिजनेस से, बिजनेस से निकाल के ही तो हमने जाके बैंक में जमा किया, तो बिजनेस से क्या है? कैश जा रहा है। तो कैश जा रहा है, तो जब कैश जाता है तो क्रेडिट साइड लिखा जाता है। तो बैंक अकाउंट डेबिट होगा टेन थाउजेंड से, क्रेडिट में लिखेंगे टू कैश टेन थाउजेंड। तो देखिए कितने इजी तरीके से सारी एंट्री सॉल्व हो रही हैं। इसका नरेशन दे देंगे being cash deposit into bank. Next example देखते हैं। अब कृष्णा को जैसे सेवनटीन हंड्रेड दिए गए, कृष्णा क्या है? पर्सनल अकाउंट है, जितने भी पर्सन हैं वो सारे पर्सनल अकाउंट में आते हैं। तो कृष्णा को पेमेंट किया गया, कृष्णा क्या है? रिसीवर है, लेने वाला है, लेनदार है, मतलब कृष्णा को पेमेंट मिल रही है। तो पर्सनल अकाउंट का रूल्स क्या है? डेबिट द रिसीवर, तो यहाँ पे हम कृष्णा को डेबिट करेंगे। और जा क्या रहा है बिजनेस से? कैश जा रहा है, क्योंकि पेमेंट करी जा रही है तो बिजनेस से ही तो कैश निकाल के दे रही हैं। तो कृष्णा को डेबिट करेंगे सेवनटीन हंड्रेड से और कैश को क्रेडिट करेंगे सेवनटीन हंड्रेड से। तो देखिए हमारी एंट्री बन गई, नरेशन दे दीजिए being cash paid to Krishna. Next example देखते हैं। नेक्स्ट है draw cash from bank for office use. अब की बार देखिए ऑफिस के यूज़ के लिए पैसा निकाला जा रहा है। जब पर्सनल यूज़ के लिए निकाला जाता है तो ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट होता है, लेकिन इस बार तो पर्सनल यूज़ है नहीं, यहाँ पे ऑफिस के यूज़ के लिए तीन हज़ार रुपये निकाले जा रहे हैं। तो जब ऑफिस के यूज़ के लिए पैसा निकाला जा रहा है और देखिए बैंक से निकाला, ऑफिस के यूज़ के लिए बैंक से पैसा निकाला जा रहा है, तो आ क्या रहा है? कैश आ रहा है बिजनेस में। तो कैश को क्या करेंगे? डेबिट करेंगे। कैश रियल अकाउंट है, कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा थ्री थाउजेंड से। क्रेडिट में क्या करेंगे? बैंक। बैंक क्या है? पर्सनल अकाउंट है। पर्सनल अकाउंट का रूल्स क्या होता है? Debit the receiver, credit the giver. तो बैंक हमें पैसे दे रही है, इसलिए बैंक को हम क्रेडिट साइड लिख देंगे। तो कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा टू बैंक अकाउंट। इसका नरेशन दे देंगे being cash withdraw for office use. Next example देखते हैं, draw goods from business for personal use seventeen hundred. Business से सत्रह सौ रुपये का माल निकाला गया। इस बार देखिए कैश नहीं है, कैश नहीं निकाला है, जो goods है, सामान है, हमने वो सत्रह सौ का बिजनेस से निकाल लिया है। तो अब जब बिजनेस से हम goods निकाल रहे हैं तो यहाँ पे देखिए पर्सनल यूज़ के लिए निकाल रहे हैं, तो यहाँ पे ड्राइंग्स अकाउंट तो डेबिट हो जाएगा, क्योंकि जब पर्सनल यूज़ वर्ड आता है तो हमेशा ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट हो जाएगा। ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट हो जाएगा सेवनटीन हंड्रेड से, लेकिन हम कैश तो निकाल नहीं रहे जो कैश को क्रेडिट करें। यहाँ पे हमारा वर्ड आ जाएगा परचेज क्रेडिट हो जाएगी। देखिए एक्सेप्शन केस है परचेज के लिए।
मैंने बोला था परचेज ऑलवेज डेबिट होगी, लेकिन यहाँ पे हम परचेज को क्या कर रहे हैं, क्रेडिट कर रहे हैं, क्योंकि हमने तो goods खरीदा था बिजनेस करने के लिए, इसको हम सेल करेंगे, लेकिन वो सेल ना करके पर्सनल यूज़ हो गई, इसलिए यहाँ पे एक्सेप्शन केस है, परचेज को क्रेडिट साइड लिखेंगे। तो ड्राइंग्स अकाउंट डेबिट हो जाएगा 1700 से और क्रेडिट के साइड आ जाएगा परचेज अकाउंट 1700। नरेशन में दे देंगे being goods withdraw from business. Next example देखते हैं। नेक्स्ट है बैंक इंटरेस्ट रिसीव्ड 200, बैंक से 200 रुपये ब्याज मिला। तो देखिए यहाँ पे 200 रुपये ब्याज मिल रहे हैं, तो इंटरेस्ट क्या है, इनकम है। जितनी भी इनकम है वो नॉमिनल अकाउंट में आती हैं, नॉमिनल अकाउंट में हमारी इनकम और लॉसेस आते हैं। तो यहाँ पे देखिए बैंक में जब इंटरेस्ट आएगा तो हमारा बैंक बैलेंस बढ़ेगा, तो बैंक जब बढ़ेगा तो बैंक को डेबिट करेंगे, क्योंकि बैंक हमारा पर्सनल अकाउंट है, तो बैंक अकाउंट डेबिट करेंगे। अगर आपको किसी बैंक का नाम दिया गया है तो आप उस बैंक का नाम दे दीजिए, अदरवाइज बैंक अकाउंट भी डेबिट हो जाएगा। तो आप बैंक अकाउंट डेबिट कर दीजिए और क्रेडिट में क्या करेंगे, to interest, bank interest receive. तो यहाँ पे देखिए H D F C bank का नाम दे दीजिए, H D F C bank account debit 200 से, और क्रेडिट में क्या है, बैंक इंटरेस्ट है, कि इंटरेस्ट के रूप में पैसा आ रहा है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, पेड 1900 टू अतुल, अतुल को 1900 रुपये दिए गए एंड डिस्काउंट रिसीव, डिस्काउंट मिला है बाय हिम 100 रुपये विथ फुल सेटलमेंट। अतुल को हमें 2000 रुपये देने थे, जो कि हमने केवल उसको कितने दिए, 1900 दिए हैं, और 100 रुपये का हमें डिस्काउंट मिल गया, 1900 में हमने फुल सेटलमेंट कर दिया है। तो जब भी देखिए एंट्री में फुल सेटलमेंट वर्ड यूज़ आएगा, मतलब कि डिस्काउंट का कॉलम एक बढ़ जाएगा। तो अतुल को हम पेमेंट कर रहे हैं, अतुल हमारे क्या है, पर्सनल अकाउंट है, तो अतुल को हम डेबिट करेंगे, कितने से, टोटल 2000 से इनको डेबिट करेंगे। अब देखिए हमने कैश कितना दिया है, कैश हमारा जा रहा है, कैश कितना दिया है, कैश हमने दिया 1900, तो कैश के सामने टू कैश करेंगे 1900, टू डिस्काउंट करेंगे क्योंकि डिस्काउंट हमको मिल रहा है, इसलिए टू डिस्काउंट करेंगे 100 रुपीज़। ये देखिए इस तरीके से हमारी एंट्री ये बन जाएगी। अतुल को डेबिट किया 2000 से, कैश को करेंगे 1900 से, और जो डिस्काउंट रिसीव्ड है वो करेंगे 100 रुपये, क्योंकि डिस्काउंट हमको मिल रहा है ना, ये तो मेरे लिए प्रॉफिट है। नॉमिनल अकाउंट का रूल्स है कि जितनी भी इनकम है उसको हम लिखेंगे क्रेडिट साइड, और कैश दे रहे हैं हम, कैश जा रहा है, रियल अकाउंट है, इसलिए क्रेडिट साइड आएगा। तो जब भी देखिए फुल सेटलमेंट वर्ड होगा, मतलब कि एक डिस्काउंट का कॉलम इसमें बढ़ जाएगा। तो अब देखिए जो हमारी डेबिट साइड की अमाउंट है 2000 और जो क्रेडिट साइड की दोनों अमाउंट है 1900 प्लस 100, मतलब कि 2000। तो ये देखिए हमारी डिस्काउंट वाली एंट्री जब भी पास होगी तो इस तरीके से पास होगी।
सो ये डिस्काउंट वाली एंट्री आपको समझ आई होगी I hope. And next example देखते हैं। नेक्स्ट है देखिए sold goods to Shyam, Shyam को माल बेचा, ठीक है, ऑन क्रेडिट रुपीज़ फोर थाउजेंड, चार हज़ार का माल इनको उधार बेचा and received cash from him, लेकिन इन्होंने पेमेंट कर दी तीन हज़ार नौ सौ पचास इन फुल सेटलमेंट। चार हज़ार इनको देने थे और इन्होंने तीन हज़ार नौ सौ पचास दे के फुल सेटलमेंट कर दिया है। तो जब इन्होंने फुल सेटलमेंट किया है मतलब कि एक डिस्काउंट का कॉलम और बढ़ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास क्या आ रहा है, कैश आ रहा है। तो कैश हमारा आ रहा है तो पहले हम कैश को डेबिट करेंगे। कितना कैश आ रहा है, तीन हज़ार नौ सौ पचास, तो कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा। अब देखिए जिस साइड कैश वाली एंट्री आती है उसी साइड हम डिस्काउंट भी लिखते हैं। अगर कैश डेबिट साइड है तो डिस्काउंट भी डेबिट साइड होगा, और अगर कैश हमारा क्रेडिट साइड है तो डिस्काउंट भी हमारा क्रेडिट साइड होगा। तो इसकी एंट्री जब होगी तो कैश हमारे पास आ रहा है तो कैश अकाउंट डेबिट करेंगे तीन हज़ार नौ सौ पचास, और जो श्याम है, श्याम को हम लिखेंगे क्रेडिट के साइड, तो इनके सामने हम लिखेंगे कितनी, चार हज़ार, और जो बाकी की अमाउंट बच रही है चार हज़ार और तीन हज़ार नौ सौ पचास के बीच जो डिफरेंस है वो हमारी डिस्काउंट की अमाउंट हो जाएगी। तो जो अमाउंट बच रही पचास रुपये वो हमारी डिस्काउंट के साइड आ जाएगी। तो कैश अकाउंट डेबिट हो जाएगा तीन हज़ार नौ सौ पचास से। डिस्काउंट अलाउड, इस बार हम क्या है डिस्काउंट दे रहे हैं, मतलब कि मेरे लिए क्या है खर्चा है, तो जितने भी एक्सपेंसेस हैं वो हम क्या करेंगे, वो सारे लिखेंगे डेबिट के साइड। तो इसीलिए कैश हमारा डेबिट है क्योंकि कैश आ रहा है, डिस्काउंट इसलिए डेबिट है क्योंकि मेरे लिए खर्चा है, तो एक्सपेंसेस है मेरा। यहाँ पे हमने पचास रुपये का डिस्काउंट दिया तो डिस्काउंट अलाउड अकाउंट डेबिट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे एक अलाउड बनता है, अगर हम देते हैं तो डिस्काउंट अलाउड होगा, अगर हमको डिस्काउंट मिलता है तो डिस्काउंट रिसीव्ड हो जाएगा। तो यहाँ पे डिस्काउंट अलाउड अकाउंट डेबिट हो जाएगा पचास रुपये से, और शाम को करेंगे पूरा हम चार हज़ार से क्रेडिट। नेक्स्ट एंट्री देखते हैं। Cheque given to Anuj ten thousand, Anuj को दस हज़ार का चेक दिया गया। तो अनुज हमारे क्या है, पर्सनल अकाउंट है, तो पर्सनल अकाउंट का रूल्स क्या है, डेबिट द रिसीवर। तो अनुज जो है इनको हम क्या करेंगे, दस हज़ार से डेबिट करेंगे। अनुज अकाउंट डेबिट और क्रेडिट में हमारा क्या आ जाएगा, बैंक। बैंक भी हमारा पर्सनल अकाउंट है तो पर्सनल अकाउंट का भी रूल्स है, debit the receiver credit the giver. Bank हमारी दे रही है इसलिए बैंक को हम करेंगे क्रेडिट के साइड। तो हमारी एंट्री बनेगी अनुज अकाउंट डेबिट टेन थाउजेंड से to bank account ten thousand. Narration में अगर आपको देना है तो नरेशन दे दीजिए being cheque given to Anuj. तो इस तरीके से देखिए आज हमने ट्वेंटी जो है Journal entry के एग्जाम्पल देखे जो हर एक एंट्री अपने आप में अलग थी। आई होप आपको Journal entry से रिलेटेड अब कोई भी डाउट नहीं होगा, आप प्रैक्टिस करिएगा तो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि ये जो एंट्री है इनको हम सिस्टम पे कैसे पास करते हैं, कि टैली में एंट्री कैसे होंगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।